जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग मैथ्स के इम्पॉर्टेंट सवाल करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। और ये सवाल देखने में तो आपको बहुत ही ज़्यादा अटपटे लगते होंगे, लेकिन इनका बनाने का जो ट्रिक है वो बहुत आसान है। तो उनके ट्रिक को हम लोग सीखेंगे और हर एक सवाल डिटेल में कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ट्रिक आपका ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो में अंतिम तक बने रहिएगा, वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। ठीक है, चलिए देखिएगा यहाँ पर ये जो सवाल है कुछ इस टाइप से इस पैटर्न पर आपके सवाल पूछे जाते हैं। तो इस सवाल को, ये जो सवाल आपके सामने दिख रहा है ना, इस सवाल को बनाना बहुत आसान है, बशर्ते आपको एक चीज़ पता हो। वो क्या है? वो ये है कि अगर आपको 999 का स्क्वायर पता है, है ना, स्क्वायर निकालने अगर आप जानते हैं, उसका ट्रिक पता है, तो आप इस सवाल को चुटकियों में हल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम आपसे कहें यहाँ पर कि कुछ आपको इस तरीके से दिया है, है ना, इस तरीके से, तो आप इसको कैसे लिखेंगे? ये मिश्रित भिन्न के रूप में दिया है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, है ना। अगर हम इसको साधारण भिन्न के रूप में बदलें तो कैसे बदलेंगे? यहाँ पर इस आठ का इसके साथ मल्टीप्लाई होता है और ये जुड़ जाता है ना, यानी आठ सत्ते छप्पन और छप्पन और तीन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा उनसठ और उनसठ और ये बटे में तो आठ रहेगा ही, है ना, ये हो जाता है। मतलब मिश्रित भिन्न को अगर हम साधारण भिन्न में बदलें तो कुछ इस टाइप से होगा। वही काम यहाँ पे भी करना है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या है, 999 का 999 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और 995 को जोड़ देंगे। मतलब 999 का 999 के साथ मल्टीप्लाई करने का अर्थ ये हुआ कि हमको 999 का स्क्वायर निकालना है। भाई किसी भी चीज़ का अगर दो बार गुणा है, उसका अर्थ क्या होता है? उसका अर्थ होता है कि वह उसका स्क्वायर है, है ना। यानी यहाँ पर क्या है, 999 का स्क्वायर है। अब आपको क्या करना है, 999 का स्क्वायर यानी जिसमें सिर्फ नौ नौ हो उनका स्क्वायर निकालने का ट्रिक जानना पड़ेगा। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, इसका ट्रिक समझ लेते हैं, फिर इसके बाद यहाँ पर इस सवाल को तो आप आसानी से कर सकते हैं। देखिएगा दोस्तों, हम आपको निन्यानवे से शुरू करेंगे बताना। तो देखिएगा यहाँ पर अगर आपको पता होगा नौ का स्क्वायर है ना, तो नौ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, ये तो आप आसानी से बता सकते हैं कि सर इक्यासी होता है, है ना। अब देखिए, अगर आपको निन्यानवे का स्क्वायर निकालना है, है ना, निन्यानवे का स्क्वायर निकालना है तो कैसे करेंगे? आपको एक ही ट्रिक ध्यान रखना है। क्या करना है, आपको लिखना है आठ, ठीक है, ध्यान से, ये ट्रिक किसके लिए है, जिसमें सिर्फ नौ नौ हो, है ना, उसके लिए हम बता रहे हैं ट्रिक। आपको आठ लिखना है। अब इसमें कितने नौ हैं, दो ठो नौ है ना, तो दो ठो में से एक ठो कम कर दीजिए, कितना बचा, एक ही नौ बचा।
उस एक नौ को यहाँ पे रखिए और जितना यहाँ नौ है उसके बगल में उतना ही जीरो लगा दीजिए, ठीक है। इस साइड आपको नौ लिखना है और इस साइड आठ के इस साइड आपको जीरो लिखना है और लास्ट में आपको एक लगाना है, ठीक है। ऐसे ही इसका देखिए नौ सौ निन्यानवे का, नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर देखिए, आपको क्या करना है, बीच में लिखना है आठ। यहाँ पर तीन नौ है, तीन में से एक कम कर दीजिए, दो ही नौ बचा, तो दो नौ यहाँ पर लगा दीजिए, है ना। अब इस दो नौ के बराबर इधर दो जीरो लगाएंगे, जितना इधर नौ उतना ही इधर जीरो, और लास्ट में एक लगा देना है। देखिए आपका स्क्वायर निकल गया। ऐसे ही देखिए अगर आपको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर निकालना है तो क्या करेंगे, इसका स्क्वायर तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आठ लिखना है। आठ के बाद क्या करना है, यहाँ पर चार नौ है, चार में से एक कम कर दीजिए तो तीन नौ बचा, तीन नौ को यहाँ पर चिपका दीजिए, है ना, यहाँ पर, और जितना नौ है उतना ही यहाँ पर जीरो हो जाएगा और लास्ट में एक हो जाएगा। देख लीजिए आपका स्क्वायर निकल गया। अब इस सवाल को देखिए, यहाँ पर क्या है, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई प्लस ये, तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे को नौ नौ सौ निन्यानवे को नौ सौ निन्यानवे से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला आएगा, यानी नौ सौ निन्यानवे के स्क्वायर आएगा। इस स्क्वायर में नौ सौ पंचानवे को जोड़ना है तो हमारा क्या है, नौ नौ आठ डबल जीरो एक, और उसमें हमको ऊपर वाले को जोड़ना है, यानी नौ सौ पंचानवे को जोड़ना है, है ना, यही तो करना है। बस इसको जोड़ दीजिए तो कितना हो गया, पाँच एक छः, और यहाँ पर देख लीजिए इसको नौ और ये हो जाएगा नौ, और ये नौ, फिर आठ नौ नौ, यानी इतना आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, इसको इससे गुणा करके इसको जोड़ने पर इतना आया, यानी कितना आ गया, नौ नौ आठ नौ नौ छः, ठीक है, इतना आया। अब देखिए बटे में क्या है हमारा, नौ सौ निन्यानवे है, है ना, और इंटू में यहाँ पर नौ सौ निन्यानवे पहले से ही है, तो ये वाला नौ सौ निन्यानवे ये वाले नौ सौ निन्यानवे को काट देगा, बचा तो सिर्फ यही ना। मतलब हमको ऐसे सवालों में सिर्फ क्या करना है, नीचे से ऊपर वाला ये तो मल्टीप्लाई में काट देगा, मतलब हमको सिर्फ और सिर्फ इसका मल्टीप्लाई इससे करके और इसको जोड़ देना है, और इसका इससे मल्टीप्लाई करना या फिर स्क्वायर करना नौ सौ निन्यानवे का आपको आसानी से ट्रिक यहाँ पर पता है। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, option number B is the right answer. उम्मीद करते हैं कि आपको कॉन्सेप्ट ट्रिक सब कुछ क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, उसी पैटर्न पर है। इसमें भी क्या करना है, सीधे सीधे आप देख रहे हैं कि यहाँ भी निन्यानवे यहाँ भी निन्यानवे है, तो पहली बात तो ये कट जाएगा, है ना। अब आपको सिर्फ क्या करना है, निन्यानवे को निन्यानवे से मल्टीप्लाई और प्लस ट्वेंटी थ्री करना है, बस इतना काम आपको करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो देख लीजिए निन्यानवे के निन्यानवे से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर इसका मतलब है कि निन्यानवे का स्क्वायर, निन्यानवे का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, आपको लिखना है बीच में आठ, यहाँ पर दो नौ है, दो में से एक कम करना है, एक ही नौ बचा, उस एक नौ को यहाँ रखना है, जितने नौ उतने ही इधर जीरो और लास्ट में एक, नौ नौ हज़ार आठ सौ एक आ गया निन्यानवे का स्क्वायर। मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ हज़ार आठ सौ एक आ जाएगा, उसमें हम तेईस को जोड़ देंगे तो यहाँ पर दोस्तों तेईस को हम लोग जोड़ेंगे जब, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा दो और आठ और नौ, मतलब कि नौ हज़ार आठ सौ चौबीस इज़ द राइट आंसर इसका, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर बनेगा। उम्मीद करते हैं कि ऐसा पैटर्न पर अगर सवाल आता है तो आप लोग कर लेंगे और ये समझ में भी आ गया होगा ट्रिक आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप चाहें तो इसको एक बार वीडियो पॉज करके लगा सकते हैं इस सवाल को, आसान है, बन जाएगा। अगर आपको पॉइंट हटाने आता है जल्दी जल्दी, इसका प्रैक्टिस है आपको, तो इस सवाल को आप आसानी से कम समय में लगा पाएंगे। देखिएगा यहाँ पर क्या है, एक बात जरूर समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर हम कहें कि जैसे है हमारे पास 2.439 है ना, और बटे में है, बटे में है 0.08, ठीक है। अब देखिए पॉइंट हटाते कैसे हैं, पॉइंट हटाते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पर ऊपर में पॉइंट हटा के क्या होगा, अगर हम पॉइंट हटाएंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा 2439 है ना। पहले तो आप पॉइंट हटा दीजिए, नीचे का भी और ऊपर का भी। इसमें पॉइंट हटाएंगे तो ये हो जाएगा सीधे सीधे आठ। अब देखिए ऊपर से जब पॉइंट हटाते हैं तो हम नीचे मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ऊपर से पॉइंट हटाए तो पॉइंट के बाद एक दो तीन, तीन जीरो है तो हम यहाँ पर एक दो तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है। ऊपर से पॉइंट हटाएंगे तो नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे का पॉइंट हटाएंगे तो हम ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे। तो नीचे का पॉइंट हटाए हैं तो ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे एक, और यहाँ पर पॉइंट के बाद दो जीरो है, ए, मतलब दो अंक है, तो यहाँ पर दो जीरो लग जाएगा। इस तरीके से आपको काम करना है। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर देखिएगा ये जो सवाल है कुछ इसी टाइप से आपका बनेगा, है ना। देखिएगा क्या है दोस्तों, ये है आपका, पहले तो सबका पॉइंट हटा दीजिए। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 203 है ना, इंटू ये कितना हो जाएगा 292, और इसके बाद नीचे देखिएगा, नीचे क्या हो जाएगा 73 इंटू यहाँ पर 145 इंटू ये कितना सात। अब आपको ऊपर का जो पॉइंट हटाए हैं उसमें नीचे मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई देखिए यहाँ पर पॉइंट के बाद कितने जीरो हैं, कितने अंक हैं, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर चार जीरो लगाइए, है ना। फिर इसके बाद यहाँ पॉइंट के बाद कितने अंक है, एक दो, तो दो जीरो इसी में और साट दीजिए, आपको अलग से गुणा करने की जरूरत नहीं है, दो जीरो उसी में साट सकते हैं, ठीक है। अब देखिए नीचे देखिए, नीचे का पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर गुणा, तो यहाँ पर देखिए एक लिखे हम लोग, अब आगे एक दो तीन चार, तो यहाँ पर चार जीरो, फिर एक, यहाँ पर एक एक पॉइंट है, पॉइंट के बाद एक ही अंक है तो एक जीरो और, फिर यहाँ भी पॉइंट के बाद एक अंक है तो एक जीरो और। अब देखिए क्या कुछ कट रहा है इसमें, है ना। देखिए यहाँ पर एक एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो, है ना, बचा नीचे सिर्फ दस। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर काटने में आपको कोई गलती नहीं करनी है। देखिए यहाँ पर ये क्या है, तिहत्तर है, है ना। तो हम जान रहे हैं कि सात चौक अट्ठाईस होता है, तीन चौक बारह होता है। सात चौक अट्ठाईस का मतलब क्या, दो सौ अस्सी, तीन चौक बारह यानी बारह, तो दो सौ अस्सी और बारह दो सौ बानवे होगा, यानी तिहत्तर से ये कितनी बार में कैंसिल हो जाएगा, चार बार में, है ना। तिहत्तर चौके दो सौ बानवे, इतना हो गया। अब देखिए और कहाँ कुछ कट रहा है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए ये सात से कट जाएगा, है ना भाई। सात से इसको हम लोग काटेंगे तो सात दूना चौदह, बचा कितना आपका, छः बचा, ये तिरसठ हो गया, तो सात नहीं तिरसठ यानी ये उनतीस हो जाएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पर उनतीस से ये पाँच बार में कट जाएगा। भाई आपका तीस पंचे डेढ़ सौ होता है और इसमें उनतीस है, यानी पाँच बार गुणा करेंगे तो हर बार एक कमी, तो मतलब पाँच का कमी यानी डेढ़ सौ में पाँच का कमी एक सौ पैंतालीस, तो आप ऐसे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। उनतीस से ये पाँच बार में कटेगा, उनतीस पंचे कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका एक सौ पैंतालीस। अब ऊपर क्या बचा है, यहाँ पर चार और नीचे बचा है पाँच, है ना। आप क्या करिए देखिए, अब आपको और आसान सा ट्रिक बताते हैं। ऊपर बचा है चार, नीचे बचा है पाँच और एक हमारा दस भी बचा हुआ है, है ना। अब नीचे वाले को भी दस बनाना है, इस पाँच को अगर दस बना दें हम तो दस कैसे बनेगा, ऊपर भी दो का मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें भी दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा कितना बन जाएगा, दस बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये कितना हो गया, ये आपका हो गया चार दूना आठ, है ना, चार दूना आठ और बटे में ये कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अच्छा कुछ गलती हो रहा है क्या यहाँ पर, देखते हैं एक बार चेक करते हैं, है ना। अच्छा देखिएगा, हाँ यहाँ पर एक गलती हो गया है, उसके लिए सॉरी। देखिए यहाँ पर कितने अंक हैं, एक दो तीन चार, है ना, तो एक दो तीन चार ये लगा दिए, फिर इसके बाद एक और दो यहाँ पर, तो यहाँ पर एक जीरो और होगा, है ना, मतलब कि इस जीरो से ये जीरो भी कट जाएगा, ये काम खत्म हो गया, मतलब इससे ये कैंसिल हो जाएगा पूरी तरीके से, यहाँ पर दस नहीं बचेगा। मतलब ये कितना हुआ दोस्तों, ये हो गया आठ बटे दस, यानी हम यहाँ से इसको कह सकते हैं जीरो पॉइंट एट। भाई यहाँ पर नीचे एक ही जीरो है तो एक अंक छोड़ के दशमलव लगा देंगे, है ना, जितना नीचे जीरो रहता है उतना अंक छोड़ के दशमलव लगा देते हैं हम लोग, ठीक है। जीरो पॉइंट एट ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के सिंप्लीफिकेशन के सवालों को बनाना अब आपको आ गया होगा, कैसे करना है चीज़ें समझ में आ गए होंगे। बढ़ते हैं आगे, अगला सवाल देखते हैं।
देखिएगा यहाँ पर अगला सवाल, ये भी सिंप्लीफिकेशन का ही सवाल है। देखिएगा कैसे करना है इसको, वही आपका रूल लगेगा जो हमारा पिछले वाले प्रश्न में लगा था। देखिए दोस्तों बहुत आसान है, कर लेंगे इसको। यहाँ पर सिर्फ पॉइंट ही तो हटाना है। यहाँ पर देखिए अगर हम इसका पॉइंट हटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच छः दो तीन चार, ठीक है। अच्छा इसका पॉइंट हटाएंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा आपका पाँच छः दो तीन और चार, ठीक है। अच्छा इसका पॉइंट हटाएंगे तो क्या होगा, इसका पॉइंट हटाएंगे तो ये तीन हो जाएगा, है ना, क्योंकि जीरो पॉइंट जीरो जीरो लास्ट में थ्री दिया है। इसका पॉइंट हटाएंगे तो ये भी थ्री हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, जीरोज बैठाने हैं, ठीक है। ऊपर का ऊपर का पॉइंट हटाएंगे तो नीचे आपका लगेगा। देखिए एक दो तीन, पॉइंट के बाद तीन अंक यहाँ है और पॉइंट के बाद एक दो तीन चार, चार अंक यहाँ, तीन अंक यहाँ, यानी टोटल कितने अंक हो गए, सात अंक, यानी सात जीरो, तो पाँच और दो सात, ठीक है। यहाँ देखिए एक दो तीन चार, चार अंक यहाँ और पॉइंट के बाद यहाँ पर एक दो तीन, तीन अंक यहाँ है, है ना, यानी टोटल कितना हो गया आपका, सीधे सीधे सात अंक ये भी हो गया, है ना भाई। चार अंक यहाँ, तीन अंक यहाँ, तो सात अंक। तो नीचे का पॉइंट हटा के ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं तो चार और पाँच छः सात इतना हो गया। अब आपको इसको काटना है। देखिए सात जीरो इसमें ही है, सात जीरो इसमें भी है, कट गया। तीन से तीन कट गया, इससे ये कट गया, बचा कितना, मतलब इस टोटल का मान हमारे पास एक आ गया और माइनस में यहाँ पर एक है, यानी ये कितना आ जाएगा, zero. Zero is the right answer, option number A इसका करेक्ट उत्तर बनेगा दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा आपको। बढ़ें हम लोग आगे, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल ये रहा दोस्तों, आप चाहें तो इसको वीडियो पॉज करके बना सकते हैं, है ना। कुछ नया सवाल है, देखिएगा कैसे करना है। यहाँ पर यहाँ पर आपको सबसे पहले दिया है कि यदि भाई ए स्टार बी बराबर है two A plus three B minus A B, तो आपको बताना है कि three star five plus five star three का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों आसान है, बना लेंगे। क्या है इसमें, इसमें यह है भाई कि अगर इस स्टार को ए और बी के बीच में हम लगाते हैं तो उसका वैल्यू क्या हो जाता है, दो गुणे ए प्लस तीन गुणे बी माइनस ए गुणे बी। वही काम यहाँ पे भी करना है, ये है ए, ये है बी, इसके बाद ये है ए, ये है बी, कर दीजिए। यहाँ पर देखिए अगर हम तीन स्टार पाँच का मल्टी तीन स्टार पाँच का मान निकालें तो कितना होगा, देखिएगा। जैसे जैसे ये क्या है हमारा ए है, है ना, और ये क्या है हमारा बी है। ए और बी के बीच में स्टार लगा हुआ है, तो ए और बी के बीच में स्टार लगा हुआ है तो वैल्यू क्या हो जाता है, ये हो जाता है, यानी ये हो जाएगा टू और इंटू ए, ए का मतलब क्या, तीन, तो two into three plus three into B मतलब तीन गुणे गुणे बी, बी का मतलब क्या है, पाँच, minus A B, A B का मतलब क्या, इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो तीन गुणे पाँच यानी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह, ठीक है, पाँच तीन पंद्रह डायरेक्ट यहाँ पर लिख दिए। अब देखिए ये कितना हुआ छः और ये पाँच तीन पंद्रह, तो प्लस पंद्रह माइनस पंद्रह ये तो कैंसिल हो गया, बचा कितना यहाँ पर छः, यानी तीन स्टार पाँच का वैल्यू छः आ जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर पाँच स्टार तीन का, देखिएगा ध्यान से समझते जाइएगा, पाँच स्टार तीन का वैल्यू क्या होगा। अब इसके लिए ए का वैल्यू ये है, इसके लिए बी का वैल्यू ये है, है ना, यहाँ पर रखिए तो कितना हो जाएगा टू इंटू ए, ए का मतलब क्या पाँच, फिर यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा प्लस, है ना, फिर three into B, three into B, B का मतलब तीन, minus A B, A B यानी पाँच गुणे तीन यानी कितना हो जाएगा ये, ये आपका हो जाएगा पंद्रह। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच दूना दस, दस और ये तीन तीन नौ, तो दस नौ उन्नीस, उन्नीस माइनस पंद्रह। आप डायरेक्ट करना सीखे ना भाई, पाँच दूना दस प्लस ये नौ, तो दस नौ उन्नीस, उन्नीस में से पंद्रह घटाएंगे तो ये आ जाएगा चार। अब क्या करना है आपको, इसको और इसको जोड़ना है, मतलब इस वैल्यू को और इस वैल्यू को ऐड करना है। तो इसका वैल्यू कितना आया है छः प्लस इसका वैल्यू कितना आया है पाँच स्टार तीन का चार आया है, यानी ये जोड़ने के बाद कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये वाला सवाल भी समझ में आ गया होगा। तो अब ऐसे प्रश्न आएगा तो आप लोग कर लेंगे, ठीक है।